पुरानी रंजिस को लेकर दो पच्छों में हुई मार पीट, पीडित ने लगाया आरोप अभी तक नहीं हुई कोई गिरतारी मामला थाना छेतर संग्रामपूर के सरया ग्राम सभा का है जहां 28 सितंबर 2020 साम चार वेजे पुरानी रंजिस को लेकर संदीप पांडे पुत्र बिसंभर नात पांडे बिसनात पांडे अजीत पांडे कल्याडी के घर के सव मीटर दूरी पर घात लगाये बैठे थे जैसे ही कल्याडी का भाई सैलेस और मंगल अपने घर पहुचने वाला था कि हमला वारों ने दोनों भाईयों पर कुल्हाडी वा लाठी डंडे से आत्म घाती हमला कर दिया जिससे सैलेस मंगल पांडे दोनों बुरी तरह घायल हो गए बीट बचाओ करने गई कल्याडी वा रेस्मा को भी बुरी तरह मारा पीटा गया मौके पर पहुची पुलिस घायलों को 108 की मदद से सामुदाइक स्वास्त केंडर संग्रामपूर में ले गई घायलों का इलाज संग्रामपूर में चल रहा था लेकिन सैलेस वा मंगल पांडे की हालत गंभीर देखते हुए डॉक्टर ने उन्हें ट्रामा सेंटर लक्रो रिफर कर दिया और उधर पुलिस के दोरा एफाई यार लिख जाने के बाद भी छे दिन बीट गए कोई भी अभी तक अपराधी को पुलिस नहीं गिरबतार कर पाई है मार पीट के बाद से अब तक कल्याणी के परिवार को बराबर धमकी मिल रही है कि सुला समझोता कर लो इस धमकी से पीडित परियार परेसान होकर 3 अक्टूबर 2020 को जिलाधिकारी अमेठी की कारयाले में एप्लीकेशन देने पहुचा जिलाधिकारी ने पीडित परियार के बाद सुनी और अस्वासन दिया मामने की जाच करवा कर कड़ी से कड़ी कारवाही किये जाने की बात कही मध्यांचल वीरो राम प्रसाद सुकला के साथ हमेठी से ओम प्रकास सिंग की रिपोर्ट हमारे इतनी चोट हमारे भाईयों को लगी है प्रामा सिंटर में इडिमित हैं भी उसके बाव वजूद हो लोग ऐसे घूम रहे हैं उसके बात कह रहे हैं अगर मुकदमी बाजिंग पड़ोगी तो जान से मार देंगे और उनको चोट भी नहीं है अपने इस्तिदारी में जा